आप देख रहे हैं JK News Today और मैं हूं रमन सैनी। टूरिज्म पर आधारित जी ट्वेंटी ग्रुप की तीसरी बैठक kashmir में जिसकी शुरुआत हो चुकी है और आज पहला दिन था इस बैठक का। तीन दिनों तक ये बैठक kashmir घाटी में चलेगी और टूरिज़्म की संभावनाओं पर बातचीत की जाएगी। आज पहला दिन, पहले दिन का अगर पूरा कार्यक्रम आपको बताएं तो करीबन साढ़े दस से ग्यारह बजे के बीच में सभी डेलीगेट्स दिल्ली से दो स्पेशल विमान के जरिए श्रीनगर के एयरपोर्ट पर पहुंचे और वहां से एक कैवलकेड के जरिए हाई सुरक्षा के बीच में उन्हें होटल ले जाया गया। होटल ललित ग्रैंड और ताज, जहां इन लोगों को ठहराया गया है। वहां लंच करने के बाद और थोड़ी देर आराम करने के बाद करीबन साढ़े तीन चार बजे के बीच में ये सभी डेलीगेट्स फिर कैवलकेड के जरिए एस के आई सी सी पहुँचे। डल के किनारे बिल्कुल जो ऑडिटोरियम है वहाँ पर पहुँचे, कन्वोकेशन सेंटर है वहाँ पहुँचे। और आज पहला दिन था इंट्रोडक्टरी मीटिंग का, जिसमें डॉक्टर जितेंद्र सिंह के साथ-साथ सभी डेलीगेट्स जो मौजूद थे वहाँ पर, अ, करीबन सत्रह देशों के डेलीगेट्स kashmir घाटी में पहुँचे हुए हैं। उन लोगों ने अपनी अपनी बात टूरिज़्म के ऊपर रखी और डॉक्टर जितेंद्र सिंह की जब बारी आई तो उन्होंने Jammu Kashmir में सभी डेलीगेट्स का स्वागत करते हुए पुरानी यादों को ताज़ा किया। सीधे तौर पर उन्होंने कहा कि Jammu Kashmir paradise on earth है और बॉलीवुड में, बॉलीवुड के लिए Jammu Kashmir ने बहुत कंट्रीब्यूट किया है। अस्सी के दशक में अगर हम बात करें तो आतंकवाद की शुरुआत से पहले लोग स्विट्ज़रलैंड नहीं जाते थे, लोग ऑस्ट्रिया नहीं जाते थे, लोग और दूसरी पहाड़ी क्षेत्रों में शूटिंग के लिए नहीं जाते थे। उनकी पसंदीदा अगर शूटिंग का कोई प्लेस हुआ करता था तो वो हुआ करता था kashmir. और kashmir में एक से बढ़कर एक फिल्में जो हैं वो फिल्माई गई हैं, फिर वो चाहे राज कपूर पर आधारित हों या शम्मी कपूर पर आधारित हों। कई फिल्मों का जिक्र करते हुए डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने सबका स्वागत किया और कहा कि आज एक मौका हमारे पास है जब हम पूरी दुनिया को kashmir के बदलते हुए स्वरूप को दिखा सकते हैं और Jammu Kashmir में कितना डेवलपमेंट हुआ है वो दुनिया भर से आए हुए जितने भी डेलीगेट्स हैं वो अपनी आंखों से देख सकते हैं। इस मौके पर आरआर मूवी के एक नायक ramcharan भी एस के आई सी सी में मौजूद थे और जब उनका इंट्रोडक्शन कराया गया तो उस समय जो आरआर मूवी आई थी उसमें एक नाचो नाचो करके गाना था, उस पर उन्होंने अपने पैर भी स्टेज के ऊपर थोड़े बहुत थिरकाए और सीधे तौर पर एक पूरा मैसेज जो है वो दिया गया कि किस तरीके से Jammu Kashmir अब अग्रसर हो रहा है अपने पर्यटन की तरफ। जो पर्यटन का रास्ता बॉलीवुड भूल गया था, जो पर्यटन का रास्ता विदेशी मेहमान भूल गए थे, उस पर्यटन को दोबारा से अब आगे बढ़ाने की बारी जो है वो आ चुकी है। जितनी रुकावटें थी इस पर्यटन को बढ़ावा करने में उन सबको हटा दिया गया है और अब एक नए kashmir की कहानी जो है वो लिखी जानी है और इस kashmir की कहानी जो है अब सुनहरे अक्षरों में लिखी जाएगी, क्योंकि ये बदलता हुआ kashmir है, ये सपनों का सुनहरा kashmir है। और एक बार फिर अब जिस तरीके से बॉलीवुड की शुरुआत वहाँ हो चुकी है, बॉलीवुड के किंग खान पिछले बारी आए थे और कई नायक जो हैं वहाँ पर आए और उन्होंने फिल्मों की शूटिंग जो है वहाँ पर की है, तो इससे साफ झलकता है कि बॉलीवुड की पसंदीदा डेस्टिनेशन जो kashmir हुआ करती थी वो एक बार फिर उस तरफ रुख करेंगे और इससे जब टूरिज़्म बढ़ेगा तो kashmir घाटी के अंदर निश्चित रूप में, अ, डेवलपमेंट होगा। kashmir के डेवलपमेंट के साथ साथ में Jammu का डेवलपमेंट भी होगा। तो सीधे तौर पर जो पहला दिन था, आज जो मीटिंग अभी तो, अभी जो है वो चल रही है, करीबन छः साढ़े छः बजे के आसपास में ये मीटिंग ख़त्म होगी। उसके बाद बताया जा रहा है कि शायद, अ, ये सभी मेहमान जो हैं वो राजभवन जाएंगे और वहाँ पर एक हाई टी का प्रोग्राम जो है वो लेफ्टिनेंट गवर्नर ने रखा हुआ है इन सबके स्वागत में, क्योंकि लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा जो हैं वो jammu kashmir के एडमिनिस्ट्रेटिव हैं और jammu kashmir का पूरा जिम्मा उनके पास है। तो जब विदेशी मेहमान jammu kashmir में आए हों तो उनका स्वागत, अ, करना तो बनता है। लेकिन ये मीटिंग जो है वो टूरिज़्म पर हो रही है। कल फिर पूरा दिन मैराथन मीटिंग्स चलेंगी और हो सकता है कि शाम के समय आज, अ, कुछ मेहमान जो हैं वो सुरक्षा के बीच में डल के किनारे भी जाएं, डल में भी अपना डल के अंदर जो है वो शिकारा राइड करें। लेकिन सुरक्षा का खास ध्यान रखा गया है क्योंकि हमारा पड़ोसी मुल्क जो पाकिस्तान है वो इस मौके को किसी न किसी तरीके से भुनाना चाहता है, इस मौके का फ़ायदा उठाना चाहता है। जब, अ, सत्रह देशों के डेलीगेट्स jammu kashmir में आए हुए हैं, ठीक उसी वक्त बिलावल भुट्टो को पीओके की याद आई है और वो पीओके में पहुंच गए हैं दिखाने के लिए, अपना kashmir का राग अलापने के लिए। तो उनको सबसे ज़्यादा खलबली जो है इस जी ट्वेंटी की बैठक जो kashmir में हो रही है उससे मची हुई है। लेकिन हमें उनसे कुछ नहीं है, वो अपना काम करेंगे। हमारे यहाँ, अ, ब-, विदेशी मेहमान आए हुए हैं, वो अपना, अ, समिट के अंदर हिस्सा ले रहे हैं। उनकी सुरक्षा हमारी सबसे बड़ी प्राथमिकता होनी चाहिए। हम नहीं चाहते हैं कि किसी भी वजह से किसी भी मेहमान को किसी भी तरीके की कोई परेशानी का जो है वो सामना करना पड़े। तो फिलहाल सुरक्षा का घेरा, अ, कड़ा रखा गया है और ऐसे मौक़ों पर जब पाकिस्तान चाहता है कि यहाँ कोई गड़बड़ी हो तो सुरक्षा देना लाजमी भी बनता है। तो कड़ी सुरक्षा के बीच में ये पूरा का पूरा समिट जो है वो अग्रसर है, आगे बढ़ रहा है। आज पहला दिन था, एक historic डे था jammu kashmir के लिए, क्योंकि jammu kashmir के इतिहास में पहली बार इस तरह का कोई इतना बड़ा इंटरनेशनल इवेंट्स हो रहा है जिसमें सत्रह देश जो हैं वो शामिल हुए हैं। हालांकि जी ट्वेंटी है जो उन्नीस देश प्लस यूरोपियन कंट्रीज इसमें शामिल होती हैं, मेंबर्स हैं इस, अ, जी ट्वेंटी ग्रुप के। लेकिन जो, अ, हमारा पड़ोसी राज्य चाइना है उसने, अ, यहाँ पर आने से मना कर दिया। उसका कहना है कि डिस्प्यूटेड टेरिटरी है, वो यहाँ नहीं आएगा। साथ साथ में टर्की की बात करेंगे तो वो पाकिस्तान की हाँ में हाँ मिलाने वाला देश है, वो यहाँ नहीं आया है। और इसके साथ साथ में सऊदी अरेबिया जो है वो नहीं आया। तो तीन देशों को छोड़कर बाकी जितने भी देश हैं, सत्रह देश, यानी कि सोलह देश प्लस यूरोपियन कंट्रीज जो हैं वो आई हैं, बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहे हैं। और कई शेख्स ने जो अपनी फ़ोटो है जो है वो, अ, पोस्ट करते हुए, ट्वीट करते हुए ये लिखा है कि ये स्विट्ज़रलैंड नहीं है, ये ऑस्ट्रेलिया नहीं है, ये सपनों का kashmir है, ये पैराडाइज ऑन अर्थ है। तो ये आप समझ सकते हैं कि जब ये सभी मेहमान, विदेशी मेहमान जो आए हैं, जब अपने देश में Kashmir के एम्बेसडर के रूप में जाएंगे, जब वो बताएंगे कि Kashmir आखिरकार कैसा है, किस तरीके से उसे पैराडाइज ऑन अर्थ कहा जाता है, तो कितना फ़ायदा Jammu Kashmir के टूरिज़्म को होगा। तो इसी मकसद के साथ भारत सरकार ने टूरिज़्म की बैठक जो है वो Jammu Kashmir के अंदर रखी है। तीन दिनों तक मैराथन बैठक चलेगी और 25 तारीख को ये सभी मेहमान जो हैं दिल्ली वापस चले जाएंगे और उस, उसी के साथ ये समिट जो है, Jammu Kashmir का समिट जो है वो समाप्त हो जाएगा। टूरिज़्म की जो बैठक है वो समाप्त हो जाएगी। लेकिन अभी आज पहला दिन था, historic डे था Jammu Kashmir के लिए। टूरिज़्म पर बातचीत हुई, टूरिज़्म की बातचीत हुई तो फिर बॉलीवुड सामने आया, बॉलीवुड पर बातचीत हुई, ramcharan सामने आए जो बॉलीवुड के साथ जुड़े हुए हैं, उनके साथ बातचीत हुई और उसके बाद कई सारे जो डेलीगेट्स हैं उन्होंने अपनी राय जो है वो टूरिज़्म के ऊपर रखी है। लेकिन जो होस्ट कंट्री है उसके पीएमओ में राज्य मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने सीधे तौर पर बॉलीवुड की पुरानी यादों को ताज़ा करते हुए Kashmir को बताया कि कैसे वो एक फेवरेट डेस्टिनेशन हुआ करता था। कल सुबह जो है वो एक बार फिर एसकेआईसीसी में ही मीटिंग शुरुआत होगी। उस वक्त क्या-क्या बातें वहाँ निकल कर सामने आती है, कौन-कौन वहाँ पर बोलने बोलता है, किस तरीके से अपनी बातों को सामने रखता है, वो सब कुछ कल सुबह से हम आपको एक बार फिर बताना शुरू करेंगे। लेकिन फिलहाल मेरे साथ इतना ही। बाकी की अन्य खबरों के लिए आप देखते रहें JK News Today। मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।